नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। यूपी में भर्ती परीक्षाओं की चप्पे चप्पे पर निगरानी, योगी का बड़ा फैसला, प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बनाई नई नीति। अब जैसा कि आप जानते हैं कि प्रदेश सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, इस वक्त सभी प्रकार की परीक्षाओं को कराने में सरकार की किरकिरी हो चुकी है। चाहे वो नीट का पेपर हो, चाहे वो नेट का पेपर हो, चाहे वो आर ओ ए आर ओ का पेपर हो और चाहे वो पुलिस भर्ती हो, ए से लेकर जेड तक सभी प्रकार की जो भर्तियां हैं उनमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई धांधली पाई जा रही है। जिसके बाद योगी सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है, कुछ नीतियों में बदलाव किए हैं। तो ज़रा फटाफट पढ़ लेते हैं कि कौन सी नीतियां हैं, कौन से बदलाव इन्होंने कर दिए हैं। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर परीक्षा paper leak होने से रोकने और धांधली खत्म करने के लिए फुल प्रूफ इंतजाम करते हुए नई नीति जारी कर दी गई है। एक भर्ती परीक्षा कराने के लिए चार एजेंसियों की अलग-अलग जिम्मेदारी होगी। परीक्षार्थियों को अपने गृह मंडल के बाहर परीक्षा देने जाना होगा। निःशक्तों और महिलाओं पर यह प्रतिबंध लागू नहीं होगा। चार लाख से अधिक परीक्षार्थी होने पर दो चरणों में परीक्षा होगी। रिजल्ट बनाने की धांधली रोकने के लिए आयोग और बोर्ड में ही ओएमआर शीट की स्कैनिंग अब कराई जाएगी। परीक्षा केंद्र बनाने के लिए दो श्रेणियों श्रेणियां बनाई जाएंगी। पहली श्रेणी में राजकीय इंटर कॉलेज से लेकर मेडिकल व इंजीनियरिंग कॉलेज को रखा जाएगा। दूसरी श्रेणी में एडेड स्कूलों को रखा गया है। वित्तविहीन स्कूलों व कॉलेजों में परीक्षा केंद्र अब नहीं बनाए जाएंगे। गोपनीय कोड रखे जाएंगे। अपर मुख्य सचिव कार्मिक डॉक्टर देवेंद्र चतुर्वेदी ने गुरुवार की रात शासनादेश जारी करते हुए सभी आयोगों व बोर्डों को भेज इसे दिया है। एक पाली में अधिकतम पाँच लाख परीक्षार्थी को ही रखा जाएगा। पीसीएस परीक्षा को एक ही पाली में कराने की छूट होगी। प्रश्न पत्र के हर पन्ने पर गोपनीय सुरक्षा चिन्ह जैसे unique bar code, QR code, unique serial number डालने होगा, जिससे ज़रूरत पर उसकी सीरीज़ के बारे में जानकारी प्राप्त की जा सके। प्रश्न पत्र लाने व ले जाने के बक्सों की tamper proof multi layer packing होगी। प्रश्न पत्र सेटिंग के लिए पर्याप्त समय दिया जाएगा। परीक्षा नियंत्रक द्वारा प्रश्न पत्र छापने वाली एजेंसी का नियमित निरीक्षण किया जाएगा। तो इतने बदलाव किए जाएंगे। अब आप देख सकते हैं कि और क्या बदलाव हैं, उनको भी बहुत ध्यान से हमको पढ़ना पड़ेगा। तो चार एजेंसियां को मिलेगी अलग-अलग जिम्मेदारी, तो कैसे क्या होंगी देखिए। एजेंसी ए का काम प्रश्न पत्र तैयार करना होगा, छपवाना होगा और सभी जिलों को के कोषागार तक पहुंचाना होगा। एजेंसी बी का काम होगा कि परीक्षा कराना, इसमें प्रश्न पत्रों को कोषागार से परीक्षा केंद्र तक पहुंचाना, परीक्षा केंद्र की सभी व्यवस्था व परीक्षा के बाद ओएमआर शीट को आयोग व बोर्ड तक पहुंचाना होगा। ये सेकेंड एजेंसी का काम होगा। थर्ड एजेंसी की बात होगी तो परीक्षा केंद्र पर सुरक्षा व्यवस्था, इससे security screening, biometric capture, CCTV, control room की व्यवस्था करना होगा। और एजेंसी जो डी होगी, जो चौथी एजेंसी होगी, उसका काम ओएमआर शीट की स्कैनिंग आयोग व बोर्ड परिसर में ही कराकर परीक्षा का स्कोर चयन संस्था को उपलब्ध <clears throat> कराना होगा।
अब धांधली रोकने के लिए गृह मंडल में आपको परीक्षा देने की मौका नहीं मिलने वाला, ये एक तरीके से आपके लिए खबर अच्छी भी नहीं है। और तीन सेटों में ओएमआर शीट मूल प्रति आयोग के पास होगी। ओएमआर शीट तीन सेटों में होगी, मूल प्रति आयोग व बोर्ड के पास होगी, दूसरी सीलबंद कोषागार व तीसरी अभ्यर्थी को दी जाएगी। परीक्षा के दौरान आयोग व बोर्ड किसी भी तरह की अफवाह व खंड का खंडन करेगा। परीक्षा के दौरान एसटीएफ व पुलिस के संपर्क में संपर्क में रहेंगे। परीक्षा के दौरान कंट्रोल रूम से कड़ी निगरानी की जाएगी। अब देखिए, हम जब बात करते हैं इस पूरे प्रकरण की, तो देखिए सबसे पहली जो बात वो तो यही आगे निकल के आती है कि सबसे पहले तो हमें खुद को ही बदलना चाहिए। paper leak करवाता कौन है? हमारे बीच में से ही कुछ अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जिनको पढ़ने से ज़्यादा इस तरह की खुरपेचियों में ज़्यादा मज़ा आता है। तो मेरे हिसाब से तो सबसे पहले हमको अपने अंदर बदलाव करना चाहिए। किसी भी देश में बदलाव खुद से ही आता है, चाहे वो स्वच्छता हो और चाहे वो paper leak जैसी समस्याएँ हों। अगर हम ही paper leak की मांग नहीं करेंगे तो कोई paper leak कैसे करेगा। हालांकि इस तरह की बात करना मुश्किल इसलिए है क्योंकि ये कलयुग भी है और दुनिया में हर प्रकार का इंसान है, आप इंसानों को बदलना बहुत कठिन काम है। दूसरी बात आती है व्यवस्थाओं की। अब देखिए, व्यवस्था की जब बात करते हैं तो अब आप देखिए कि जो सेंटर बनाए जाते थे वो ऐसी जगह जब बना दिए जाते थे जहाँ पर वित्तविहीन है या फिर जहाँ पर प्राइवेट है या फिर जहाँ पर आ, मान के चलिए एक तरीके से प्राइवेट संस्थाओं का जोर है, वहाँ पर paper leak की सबसे ज़्यादा जो खबरें वो निकलने के आती हैं। अब इसी चीज़ में हमेशा मैं कहता हूँ कि सरकारी संस्थाओं को हम बंद नहीं कर सकते। सरकारी कर्मचारी हमारे लिए इसीलिए अति आवश्यक है क्योंकि सरकारी कर्मचारी कहने के लिए आपको लगेगा कि वो मक्कार है, लेकिन जितना जिम्मेदार एक सरकारी कर्मचारी होता है उतना जिम्मेदार और कोई नहीं होता। यदि किसी सरकारी कर्मचारी को आप कोई काम सौंपेंगे तो उसको पता है कि ये नौकरी मैंने बहुत मेहनत से पाई है और मुझे यहाँ पर धांधली नहीं होने देनी, तो वो 99% ये कार्य अच्छे से ही करता है। अब एक परसेंट की देखिए बात नहीं करेंगे क्योंकि हर जगह अपवाद तो मौजूद मिलेंगे। इसलिए आ, सरकारी स्कूल हों, सरकारी शिक्षक हों, सरकारी संस्थाएं हैं, इनको बचा के रखना चाहिए। ये ही आपके लिए शुचिता और जो आपके लिए जितनी भी इस तरह की क्रिटिकल चीज़ें होती उसमें सबसे ज़्यादा काम आपको ये कर्मचारी आते हैं। चाहे चुनाव जैसी क्रिटिकल चीज़ें हों, वहाँ पर आप प्राइवेट एजेंसीज़ को काम नहीं दे सकते। अब आप देखिए जो चार चार एजेंसी बनाने की ज़रूरत पड़ गई, ये क्यों बनाने की ज़रूरत पड़ गई? सिर्फ इसी वजह से क्योंकि प्राइवेट एजेंसी से पर आपको भरोसा नहीं है। अब सरकार को चाहिए तो ये करना चाहिए कि इस तरह की जो एजेंसीज प्राइवेट दी जा रही हैं, आप अपने कुछ सेल्स बनाइए जो केवल परीक्षा ही करवाते हों, ताकि उनकी जिम्मेदारी सेट हो जाए और उन पर ही कार्रवाई करनी हो। प्राइवेट कंपनी पर आप पकड़ नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पर कौन कब और किस पर क्या जिम्मेदारी सेट हो रही है वो वो लोग क्या ही करते हैं वो भगवान ही जानता है उसको। इसलिए सरकार को देखिए सरकारी कर्मचारियों पर और सरकारी संस्थाओं को और मजबूत करना चाहिए और उनको ही काम में लेना चाहिए।
अब बात करते हैं तीसरी, वो है कि जो ये सिस्टम बनाया गया है क्या ये सही है? तो देखिए, बिल्कुल सिस्टम तो देखने में अच्छा लग रहा है, लेकिन इसमें एक समस्या है। समस्या सिर्फ परीक्षार्थियों के लिए है। जब एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ी परीक्षा होती है, जब आपको अपने ही ज़िले में सेंटर नहीं मिलता, तो बच्चों के लिए सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि आप कैसे ट्रैवल करते हैं। अभी आपने कुछ दिन पहले देखा होगा कि रेलवे की एक भर्ती थी, तो रेलवे स्टेशंस का क्या हाल था, बसेस का क्या हाल था, बच्चों की क्या स्थिति होती है, उसको भी सरकार को समझना चाहिए। जब भी आप बच्चे का मंडल बदल देते हैं तो उसके लिए ट्रैवल करना एक छोटी बात नहीं होती है। वो एक दिन पहले निकलता है, एक दिन पेपर कहाँ रुक के देता है और नेक्स्ट डे कैसे लौट के आता है, वो उसका दिल और उसका घर और परिवार जानता है। लेकिन सरकार भी क्या करे भाई, गलती तो हमारी ही है, पेपर तो हमारे ही लोग सेट करवा रहे हैं, पेपर तो हमारे लोग लीक करवा रहे हैं, तो कहाँ तक बचा जाए। तो बलि का तो बकरा किसी को बनना ही है, लेकिन दिव्यांग और महिलाओं को उनके ही ज़िले में सेंटर मिलेंगे, उन्हीं के मंडल में सेंटर मिलेंगे, ये एक अच्छी खबर है उनके लिए। लेकिन जो छात्र हैं, जो लड़के हैं, उनके लिए ये खबर अच्छी नहीं है, क्योंकि अब आपको और मेहनत करनी होगी, तैयारी तो करनी है, पढ़ाई तो करनी है, लेकिन पेपर की जद्दोजहद से को, को भी अब आपको झेलना पड़ने वाला है। तो टोटल ये जो खबर है वो अच्छी भी है, ख़राब भी है, पर सबसे पहली बात वही रहेगी, स्वयं को बदलिए, paper leak जैसे प्रकरणों में पढ़िए ही मत। नहीं पढ़ेंगे तो ना paper leak होगी, ना किसी के साथ भविष्य में गलत होगा। लास्ट तक आपने वीडियो देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप कोई कमेंट करना चाहे तो ज़रूर करिएगा।